हेलो गाइस, आज हम डोबरमैन डॉग ब्रीड के बारे में बात करेंगे। इनका ओरिजिन जर्मनी से है। इनकी हाइट मेल्स में 26 इंच से 28 इंच तक होती है और फीमेल्स में 24 इंच से 28 6 इंच तक होती है। और वेट मेल्स में 40 केजी से 45 केजी तक होता है और फीमेल्स में 32 केजी से 35 केजी तक होता है। डोबरमैन बहुत large and muscular dog breed होती है। इनकी life span 10 to 13 years तक होती है। इनका temperament fearless, energetic, obedient, intelligent, alert, loyal and confident. Doberman को कार्ल फ्रेडरिच लुइस डोबरमैन ने ब्रीड किया था। इनकी स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर की होती है और ये इतना शेड भी नहीं करते, लेकिन आप फिर भी इनको वीकली ग्रूम कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छे फैमिली डॉग्स भी होते हैं और चिल्ड्रन के साथ भी बहुत अच्छे से रहते हैं अगर सोशलाइज हो तो। ये बहुत अच्छे गार्ड डॉग भी होते हैं। इनकी बाइट फोर्स 245 पीएसआई होती है। ये सिक्स फीट से ज़्यादा जंप कर सकते हैं। डोबरमैन अपने ओनर के लिए एग्रेसिव नहीं होते, लेकिन बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं स्ट्रेंजर्स के ऊपर, बिकॉज़ ये गार्ड डॉग होते हैं। ये बहुत बार्क करते हैं और ये इजी टू ट्रेन होते हैं बिकॉज़ ये fifth most intelligent dog breed है। लेकिन ये फर्स्ट टाइम डॉग ओनर्स के लिए नहीं है क्योंकि इनका लार्ज स्ट्रक्चर होता है एंड मस्कुलर बॉडी होती है और ये ओवर कंट्रोल हो जाते हैं तो इन्हें दो बंदे भी मिलकर संभाल नहीं पाते। डोबरमैन में फीमेल ज़्यादा एग्रेसिव होती है मेल से। इनको wobbler syndrome, cervical vertebral instability, hip dysplasia which is common in large breed and cardiomyopathy, ये डिजीज़ सबसे ज़्यादा होती है। डोबरमैन का प्राइस 5000 टू 16,000 तक होता है इंडिया में। एंड गाइस, कोलकाता में बिष्णुपुर बांकुरा जगह में 250 डॉग से ज़्यादा डॉग्स मारे गए थे और उनमें से सबसे ज़्यादा पपीज़ थे। बिष्णुपुर बांकुरा के डॉग्स डॉक्टर ने कहा था कि सब स्ट्रीट डॉग को पार्वो वायरस हुआ था। पार्वो वायरस डॉग्स का कोरोना वायरस होता है। पार्वो वायरस एक डॉग से दूसरे डॉग में फैलता है बहुत जल्दी। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। Thanks for watching. Like, share, comment and subscribe.